लाइव सेशन का कार्यक्रम प्रारंभ हो गया है। थोड़ा सा विलंब हुआ, परंतु यह अब शुरू हो चुका है। तो चलिए अपने विषय पर हम चलते हैं और आज का जो विषय है, जीव अति सूक्ष्म है, असीम भाव वाला है। तो जीव अति सूक्ष्म होते हुए यहाँ पर देखिए दो बातें हैं। जीव अति सूक्ष्म है, बहुत ही सूक्ष्म है। जीव के बारे में कई बातें अभी श्वेताश्वतर उपनिषद के आखिरी श्लोकों में बताई जा रही हैं। आखिरी मतलब पंचम अध्याय के आखिरी श्लोक, पूरे उपनिषद का नहीं, पंचम अध्याय के आखिरी श्लोक, श्लोकों पर हम चिंतन कर रहे हैं, उनका अध्ययन कर रहे हैं। उनमें जीव के बारे में कई चीजें बताई जा रही। अब तक हमने जितनी भी बातें आप सुन रहे थे उसमें जीव की बातें थीं, लेकिन उतनी नहीं थी। आत्मा के विषय में बहुत कुछ बताया जा रहा था, फिर परमात्मा के विषय में, ब्रह्म के विषय में, ब्रह्म आत्मा एक ही विषय है, बहुत कुछ बताया जा रहा था, लेकिन जीव के ऊपर बहुत कुछ नहीं बताया जा रहा था। श्वेताश्वतरोपनिषद की यह विशेषता है कि जीव के ऊपर यहाँ बहुत कुछ एक साथ बताया जा रहा है। ठीक है, तो जीव अति सूक्ष्म है और असीम भाव वाला है, ये कहा जा रहा है। तो इसको हम समझने का प्रयास आज करेंगे। तो क्या कहा जा रहा है, देखिए कहा जा रहा है, श्लोक क्या कहता है इस विषय में। अष्टम श्लोक हमने देखा था कल, आठवें श्लोक पर हमने चर्चा की थी, जिसमें कि जीव को उसमें भी सूक्ष्म बताया गया है, लेकिन अहंकार और संकल्प से युक्त, बुद्धि और गुणों से युक्त, रवि तुल्य, ऐसे ऐसे बातें, अंगुष्ठ मात्र परिमाण वाला, ये सब बातें बताई गई। अब जो है यहां पर लिखा जा रहा है, वालाग्रशत भागस्य शतधा कल्पितस्य च भागो जीवः स विज्ञेयः स च नान्त्याय कल्पते। बाल बालाग्रशत भागस्य, बाल की नोक के सौवें भाग के पुनः सौ भागों में कल्पना किए जाने पर जो एक भाग होता है वही जीव का स्वरूप है। बालाग्रशत भागस्य शतधा कल्पितस्य च भागो जीवः स विज्ञेय स च अन्यन्त्याय कल्पते।
च सह आनंत्याय कल्पते, अर्थात बाल की, बाल मतलब हमारे जो बाल होते हैं ना, सिर पे बाल जो होते हैं, ठीक ना, तो सिर पर जो बाल होते हैं, कम है मेरे आजकल, ठीक है, लेकिन जो बाल कितने पतले होते हैं, कितने सूक्ष्म होते हैं, आपने देखा है। तो क्या कहा जा रहा है, बालाग्रशत भागस्य, बाल का जो नोक है, मतलब कि जो बाल का जो नोक है, बाल का जो टिप है, सिरा है उसका, आखिरी सिरा जो बाल का होता है, उस नोक के बराबर, ठीक है, उस नोक के बराबर कहा जा रहा है। और फिर क्या क्या कहा जा रहा है, बाल के नोक के सौवें भाग। अगर बाल का नोक सोचो कितना छोटा हो सकता है, बाल का नोक कितना छोटा हो सकता है, आप विचार करो, और उसका सौवां भाग, दूसरा भाग नहीं, तीसरा भाग नहीं, चौथा भाग नहीं, सौवां भाग, जो शायद आप आंखों से देख भी नहीं सकते, शायद माइक्रोस्कोपिक विजन में, वो भी इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप से शायद दिखेगा कुछ, शायद। अभी आगे और भी कुछ लिखा जा रहा है जी, इतना ही नहीं लिखा गया, आगे क्या लिखा गया है देखिए। आगे कहा जा रहा है कि बाल के नोक के सौवें भाग के पुनः सौ भाग, आप कल्पना कर लीजिए, कल कर लीजिए, इतना सोच लीजिए आप, बाल के नोक के सौवें भाग का पुनः सौवां भाग कर दिया जाए, उसमें से जो एक भाग होगा उतना सूक्ष्म जीव है। जो एक भाग होता है वही जीव का स्वरूप है। इतना सूक्ष्म जीव का स्वरूप समझना चाहिए, ठीक है। तो बाल के नोक के सौ भाग कर दो और उन सौ भागों में से एक भाग का फिर सौ भाग कर दो, फिर उसका जो एक भाग होगा वो जीव का स्वरूप है। कितना छोटा, शायद मुझे लगता है कितना पावरफुल माइक्रोस्कोप भी होगा कि नहीं होगा, इतना माइक्रोस्कोप भी इतना पावरफुल होगा कि नहीं होगा कि इतने सूक्ष्म चीज को देख पाए। एक तो बाल का नोक, बाल नहीं बोला जा रहा, मान लो कि सिर से एक बाल तोड़ लो, अब जो बड़े बड़े बाल रखते हैं लोग या महिलाएं रखती हैं, उनके बाल तो लंबे तो होते हैं, लेकिन उसकी जो नोक है, जो आखिरी पॉइंट है बाल का, जड़ नहीं, जड़ से निकलकर जो लास्ट पॉइंट जो बाल का है, उसकी नोक को तोड़ लो, कितना छोटा होगा, इतना सा निकलेगा वो। बाल की नोक कितनी हो सकती है, छोटी सी होगी एकदम। अब उसका सौ भाग करो, करे कौन सौ भाग? आंखों से दिखेगा क्या? या कोई ऐसी औजार है कि बाल की नोक का सौ भाग कर दे?
वैसी औजार भी तो होनी चाहिए फिर। तो बाल के, लेकिन यहाँ कल्पना करने के लिए कहा जा रहा है, समझाने के लिए बात बताई जा रही है कि बाल की नोक का सौ भाग कर दो। अब उन सौ भागों में से किसी एक भाग को लेकर उसका भी सौ भाग कर दो। अब वो उसमें से जो एक होगा वह जीव का स्वरूप है। तो वास्तव में जो ये बात कही जा रही है कुछ इस तरह से है नहीं, लेकिन उसकी सूक्ष्मता को समझाने के लिए, उसकी सूक्ष्मता को समझाने के लिए कि जीव कितना सूक्ष्म है, जीव कितना सूक्ष्म है, यह समझाने के लिए यह बात उपमा देते हुए लिखी जा रही है कि जीव अत्यंत ही सूक्ष्म है भाई, तुम उसको मेजरमेंट करने का व्यर्थ का प्रयास बंद करो, लेकिन वो है, उसका अस्तित्व है, जीव है। अब एक, अब दूसरा कॉन्ट्राडिक्शन आने वाला है इसमें। क्या आने वाला है, क्या कहा जा रहा है? कहा जा रहा है कि जीव तो अति सूक्ष्म है, वही जीव का स्वरूप विज्ञेय समझना चाहिए, और वह आनंत्याय, आनंत्याय असीम भाव वाला होने में समर्थ है। बताओ, हाँ जी, कितना सूक्ष्म है, कितना सूक्ष्म है? बाल की नोक का सौ भाग कर दो, उसमें से एक भाग का सौ भाग और कर दो, उसका जो एक भाग होगा वो जीव का स्वरूप होगा, और वो क्या है? असीम भाव वाला है। स्वरूप इतना सूक्ष्म और असीम भाव वाला। माइक्रोचिप क्या होता है? माइक्रोचिप हम्म छोटा होता है, डाटा खूब कलेक्ट करता है, लेकिन ये जीव, इसका जो चिप है, अब इतने सूक्ष्म में मन बुद्धि चित्त अहंकार है। ये आपको एक अंदाजा लगाने के लिए कि भैया तुम उसकी सूक्ष्मता को जानना चाहते हो, कितना सूक्ष्म है वो, तो जान लो। बाल की नोक का सौ भाग कर दिया, उस सौ भाग में से एक भाग का सौ भाग और कर दिया, वो जो उसका एक भाग बचेगा, एक भाग निकलेगा, उसको तुम जीव का स्वरूप मानो। और उसमें रहते हैं मन बुद्धि चित्त अहंकार, इतने सूक्ष्म में उसमें रहते हैं मन बुद्धि चित्त अहंकार। अब चित्त में सारा डाटा स्टोर कई जन्मों का, कई जन्मों के कर्म संस्कार आपके चित्त में बंधे हुए हैं। सोच लो, वैज्ञानिक यहाँ माइक्रोचिप बनाते हैं डाटा को स्टोर करने के लिए, छोटा सा छोटा बनाने में लगे हैं।
अभी तक उतना छोटा नहीं बना पाए हैं कि बाल के एक सौ भाग का एक भाग का और सौ भाग कर दो, उसके बाद जो बचेगा एक भाग उसको जीव का स्वरूप मानो, और उसमें भी मन बुद्धि चित्त अहंकार का वास, और उसमें भी वो चित्त जो है सारे जन्मों का डाटा लिए हुए है, पिछले सारे जन्मों के संस्कारों को, इंप्रेशंस को स्टोर किए हुए अपने अंदर। सोच सकते हैं कहां तक की बात की जा रही है। तो अब यहां पर क्या लिखा जा रहा है, सबसे बड़ी बात क्या है कि इतना सूक्ष्म है और इतने सूक्ष्म होने के बाद भी असीम भाव वाला है। असीम भाव, अनेकों भावनाओं, इसकी भावनाएं असीम है, उसका कोई अंत नहीं, उसकी कोई सीमा नहीं है, क्योंकि यह भाव युक्त है, अहंकार युक्त है, संकल्प युक्त है। संकल्प का होना ही तो भावनाओं का होना है। तो असीम भाव वाला है, मतलब इसमें अनेकों भावनाओं की तरंगे इसमें उठती रहती है। कितनी सूक्ष्मता, अगर नाप तोल थोड़ा सा पता हो, थोड़ी सी फिजिक्स का मेजरमेंट पता हो, तो सोच सकते हो कि कितनी छोटी वस्तु के लिए बात कही जा रही है। एक तो बाल का नोक इतना सा, अब उसके भी सौ टुकड़े कर दो, उसमें से एक टुकड़ा लो, उसका और सौ टुकड़ा कर दो। अब जो एक टुकड़ा होगा वो जीव का रूप होगा, जीव का स्वरूप होगा। लेकिन वो इतना सूक्ष्म जीव असीम भाव रखने वाला है। सबसे बड़ा चमत्कार ये है, जो सबसे बड़ी बात यहां कही जा रही है कि बालग्रसात भागस्य च शतधा कल्पितस्य भागः सह जीवः विज्ञेयः च सह आनंत्याय कल्पते। ठीक, तो बाल की नोक के सौवें भाग वाला और उसके एक भाव का भाग का अगर सौवां भाग किया जाए तो उसका जो एक भाग बचेगा वो जीव का स्वरूप। लेकिन वह इतना छोटा जीव, इतना सूक्ष्म जीव और इतना शक्तिशाली कि वह असीम भाव रखने वाला, असीम भाव, भावनों की तरंगे उसमें उठती रहती हैं और वो वहां से इस इतने बड़े शरीर को कंट्रोल करता है। दूसरा बड़ी बात है, दूसरा आश्चर्य करने वाली बात है। तो आश्चर्य है, आश्चर्य है कि इतना सूक्ष्म जीव इतने बड़े शरीर को क्या कर रहा है, पूरी तरह से कंट्रोल किए हुए है। इतना सूक्ष्म जीव उसके अंदर जन्मों जन्म के डाटा स्टोर हैं, जन्मों जन्म का डाटा उसके अंदर स्टोर है। पिछले जन्मों के कर्म संस्कार, इस जन्मों के कर्म संस्कार, सबको अपने अंदर स्टोर किए हुए है और भावनाओं तरंगों को उठाता रहता, असीम भाव वाला है। मतलब उसकी कोई सीमा नहीं है भावनाओं की, कितना डाटा वो अपने अंदर स्टोर कर सकता है अनेकों जन्मों के।
ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं, ये सारी बातें हैं जीव के विषय में। तो जीव कितना रहस्यमयी है, उसके रहस्य को प्रकट किया जा रहा है, क्योंकि वो लौकिक बुद्धि से ये सब चीजें विशेष रूप से समझ में नहीं आती। DHYAN YOG के माध्यम से हम जीव की गति को बहुत अच्छे से समझ पाते हैं। विचारों की तरंगे किस प्रकार से उठती हैं, किस प्रकार से हावी होती हैं हमारे ऊपर, ये सारी चीजें। अब सोच लो कि मन कितना सूक्ष्म होगा। जीव के अंदर मन का वास, चित्त का वास, अहंकार का वास, बुद्धि का वास। बुद्धि मतलब ये ब्रेन, फिजिकल ब्रेन की बात नहीं होती है, एक बात ध्यान रखिएगा। बुद्धि तत्व है जो कि मृत्यु के बाद भी रहती है। अंतःकरण चतुष्टय में से कोई नष्ट नहीं होता, ये ध्यान रखिए। ठीक है, जीव का नाश नहीं होता, जीव अविनाशी है। जब मृत्यु होगी तो शरीर ही नष्ट होगा, जीव तो शरीर का त्याग कर देगा, क्योंकि भाई अब ये काम करने लायक नहीं रह गया। तो जीव अपने अंदर कर्म संस्कारों को, पिछले कई जन्मों के कर्म संस्कारों को संजय हु-, संजोए हुए है, बनाए हुए है। ठीक है, तो ये हमें समझना होगा मित्रों। तो जीव का जो कॉन्सेप्ट, सिर्फ देखिए बहुत सारी बातें क्या हैं कि सिर्फ अध्ययन कर कर नैव आत्मा प्रवचनेन लभ्यो न मिथ्या न बहुना श्रुतेन, बहुत सुनने से, बहुत प्रवचन से समझ में नहीं, बस हाँ प्रेरणाएं मिलती हैं, प्रेरणाएं मिलती हैं। पूरी तरह से जो कॉन्सेप्ट क्लियर होता है वो DHYAN YOG से ही संभव हो पाता है। ठीक है, मात्र कल्पनाओं से नहीं, सुनने से नहीं, सुनकर पढ़कर कल्पना कर लेने से नहीं हो जाएगा, ज्ञान नहीं हो जाएगा। आपने कुछ पढ़ लिया ब्रह्म के बारे में, आत्मा के बारे में, जीव के बारे में कुछ सुन लिया, तो आप एक इमेजिनेशन करोगे, अच्छा ऐसा ऐसा है, ऐसा ऐसा लिखा गया है, ऐसी ऐसी बात समझ में आ रही है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, सच्चाई ये है। क्योंकि जब तक DHYAN YOG नहीं करोगे, जब तक अनुभव नहीं करोगे, अनुभव की प्रक्रिया में प्रवेश नहीं करोगे, तब तक तो सही मायने में जो भी कॉन्सेप्ट बनने वाले हैं वो डिफेक्टेड हो सकते हैं। लेकिन कुछ लोग हैं जो सोचते हैं अरे नहीं, गीता पढ़ लिया, उपनिषद पढ़ लिया, हो गया, समझ में आ गई बात। नहीं जी, आप अगर ये सोच के, ये सोचकर बैठे हुए हैं कि मैं यहाँ पर, कुछ लोग मुझे लिखते हैं आप रट्टू तोता हो, कमेंट में आता है मुझे, ठीक है भैया आप हमको रट्टू तोता ही समझे और हमारे चैनल पर अपना समय बर्बाद ना करें। मैं उनको टक-, रिप्लाई करता हूँ, ऐसे लोगों को मैं साफ-साफ रिप्लाई करता हूँ कि क्यों चैनल पर समय बर्बाद करते हो, बहुत सारे यूट्यूब चैनल है, जाइए देखिए उसको।
जब तुमको नहीं पसंद आ रहा तो समय मत बर्बाद करो, यहां जाओ यहां से, ठीक है। उनको सीधा ये मैं बोल ही देता हूं, क्योंकि ये कभी मत सोचना कि मैं अगर यहां उपनिषद के श्लोक पढ़, क्योंकि मुझे रटे हुए नहीं है तो मैं पढ़ के तो बताऊंगा ना, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन जो बता रहा हूं वो मात्र पढ़ के बता रहा हूं, ऐसा मत सोचना। मैं कई बार उपनिषदों में जो टीका किया होता है मैं बिल्कुल वैसा नहीं बोलता हूं। जब मुझे लगता है कि हाँ टीका थोड़ा सही जा रहा है तो मैं उसको ले लेता हूं। जहां मुझे लगता है कि नहीं, जैसे अंगुष्ठ मात्र, अब सुनिए, अब यही उपनिषद है, आप टीका जाके पढ़ लीजिएगा। अंगुष्ठ मात्र को क्या लिखा गया है कि ये माना गया है कि अंगूठे के आकार का होता है और हृदय में रहता है, ये साफ साफ यहां लिखा हुआ है, इसलिए अंगुष्ठ मात्र शब्द का जी नहीं, अंगुष्ठ मात्र का ये अर्थ नहीं होता, फिर तो कंफ्यूजन हो जाएगा। आप सोचो कि एक श्लोक में कहा गया अंगूठे के बराबर और एक श्लोक में कहा जा रहा है बाल की नोक के सौ भाग, और उसके सौवें भाग में जाकर हम पहुंचेंगे तो उतना छोटा उसका स्वरूप है, तो अंगूठे के बराबर का वह अंगूठा तो इतना सा बड़ा है, अंगूठा हमारा इतना सा बड़ा है, देखो कुल मिलाकर, तो जीव इतना होता है क्या? मूर्खता है, बेवकूफी है जो लोग ऐसा एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, मूर्ख लोग हैं वो। क्या आत्मा को अंगुष्ठ मात्र लिखा गया है तो आत्मा इतना बड़ा होता है क्या? गधे जैसी बुद्धि हो गई है क्या? सीधा मैं बोलूंगा। जबकि श्वेताश्वतरोपनिषद में ही लिख दिया गया है कि आत्मा तो तुम्हारे शरीर के कण कण में प्रवेश कर जाता है, जीव का भी पूरी सत्ता बनाकर रखता है। सबसे ज्यादा जीव की सत्ता मस्तिष्क में काम करती है, दिमाग पर पूरा कंट्रोल रखता है, ठीक है। तो जो विषय इंद्रियों का नहीं है उसकी उसकी परिकल्पना या उसको इंद्रियों के इंद्रिय अनुभूति से उसको मापने की कोशिश ही बंद कर दो। अंगुष्ठ मात्र का मतलब ये नहीं होता ये अंगूठे का साइज, बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि ये अंगूठे का साइज इंद्रिय अनुभूति है और आत्मा इंद्रियों से परे है। आत्मा इंद्रियों से परे है, तो ये अंगूठे का साइज अगर नापोगे तो महामूर्ख बने जा रहे हो, और जो जो भी तुमको विद्वान बता रहा है वो खुद महामूर्ख है, ठीक है। तो कुछ लोग मानते हैं कि अंगुष्ठ मात्र मतलब अंगूठे के साइज का, तुम महामूर्ख और तुमको बताने वाला महामूर्ख। सीधी सी बात, एक शब्द में बता रहा हूं, चाहे तुम्हारे गुरुजी हो चाहे तुम्हारा कोई भी हो, ठीक। तो महामूर्ख बने जा रहे हो। जो विषय इंद्रियातीत है, इंद्रियों के परे है, वो इंद्रियों के मापदंड में आने वाला नहीं है। उसका मेजरमेंट आप नहीं कर पाओगे, उसका मेजरमेंट आप नहीं कर पाओगे, सीधी सी बात।
तो इसीलिए कभी ये मत सोच लेना कि मैं जो यहां बताता हूं वो कोई पढ़ के बताता हूं, नहीं, बात सही लगती है तो ले लेता हूं, नहीं तो अपनी बात बताता हूं। ये लिख लीजिए। और वो जो मैं बात बताता हूं वो DHYAN YOG पर आधारित होती है। इसलिए उपनिषद समझना है, गीता समझना है, अगर ये सोचकर बैठे हो कि सारी बात पढ़कर समझ में आ जाएगी तो नहीं आएगी। DHYAN YOG में उतरना पड़ेगा। ठीक है, DHYAN YOG में उतरना पड़ेगा। तो अगर सोच रहे हो कि पढ़कर हम इंटेलेक्चुअल बन जाएंगे, यू आर ए फुलिश, ठीक, नहीं बन पाओगे। तो यहां पर अंगुष्ठ मात्र के लिए अंगूठे का आकार भी लिख देंगे कि अंगूठा मतलब अंगूठे के बराबर जीव होता होगा, आत्मा अंगूठे के बराबर होती होगी। होश में हो, कितनी बार चर्चा हो चुकी कि इंद्रियातीत है, इंद्रियों से परे है, पारमार्थिक है, व्यवहारिक नहीं है। ब्रह्म की सत्ता व्यवहारिक नहीं है, मतलब व्यवहार में नहीं आती है। इंद्रिय व्यवहार में ब्रह्म नहीं आ सकता है, इसीलिए ब्रह्म की सत्ता व्यवहारिक नहीं है, पारमार्थिक है, इंद्रियों के परे है, इंद्रियातीत है। उसकी तुलना इंद्रिय अनुभूति से करना बंद कर दो। ठीक है, हाँ, एग्जाम्पल्स लिए जा सकते हैं, उपमाएं ली जा सकती हैं समझाने के लिए। जैसे मैं कई बार उपमा लेता हूं बिजली का, पंखा का, लेकिन बिजली पंखा थोड़ी ना है कोई, बिजली पंखा भी तो इंद्रियों की चीज। लेकिन चलो कुछ कॉन्सेप्ट समझने के लिए, लेकिन जो ओरिजिनल जो कॉन्सेप्ट आने वाला है ना, ओरिजिनल कॉन्सेप्ट जो दिमाग में सेट हो सकता है, जो समझ में आ सकती है, बिना DHYAN YOG के नहीं आ सकती, बिना DHYAN YOG के नहीं आ सकती है। ठीक है, तो ये कभी मत सोचना। और जो लोग रेगुलर सुनते हैं वो समझते हैं, कोई यहां पर चीजें पढ़कर रटकर नहीं बताई जाती हैं। ठीक है, तो ये आप अच्छे से समझिए। तो विषय DHYAN YOG का है। जीव को सूक्ष्म से भी अति सूक्ष्म बताया जा रहा है और साथ ही साथ असीम भाव वाला, असीम भाव वाला मतलब कि उसके अंदर जो भाव तरंगे उठती हैं उसकी कोई सीमा नहीं है, नो एंड। वो बहुत बड़ा चक्र है अपने आप में, और वही चीज है जो हमें बांधे रखती है, वही चीज है जो हमें बांधे रखती है, हमें बंधन में रखती है। ठीक, तो यह विषय आप इसको क्लियर कर लें। और कभी भी मत बोलिएगा कि जीव ये अंगूठे के बराबर है या आत्मा अंगूठे के ब-, पता नहीं कहां से लोग सोचते हैं, फिर बोलना पड़ेगा घुटने से सोचते हैं क्या।
वो परिमाण वाला है, कहने का मतलब उसकी इंपॉर्टेंस है। अगर शरीर में जीव को अंगुष्ठ मात्र कहा जा रहा है कि अगर शरीर में जीव ना रहे तो जैसे ये चारों अंगुलियां बेकार हो जाती है, अगर अंगूठा ना रहे तो चारों अंगुलियां एक तरह से व्यर्थ हो जाती हैं। वैसे ही अगर जीव ना रहे तो ये शरीर व्यर्थ है, अगर जीव ना रहे तो ये शरीर व्यर्थ है, इसीलिए अंगुष्ठ है, अंगुष्ठ मात्र है। ठीक। लेकिन अगर साइज मान लोगे कि अंगूठे के साइज के बराबर है तो मेरे ख्याल से बहुत बड़ी मूर्खतापूर्ण बात होगी ये। फिर फिर तो अगला श्लोक गलत हो जाएगा। अगला श्लोक जो लिखा जा रहा है कि बाल के सौ, बाल के नोक, जो हमारे बाल हैं उसके नोक का सौ भाग कर दो, अब उसके एक भाग का सौ भाग और कर दो, अब उसका जो एक भाग होगा उतना सूक्ष्म जीव है। तो वही अंगूठा तो इतना बड़ा है, अगर अंगूठे के आकार ले लोगे तो अंगूठा तो इतना बड़ा है ना फिर, ठीक है। तो ये सारी चीजें हो जाती हैं। तो जीव का स्वरूप वैसा है, उस तरह से जीव के स्वरूप का वर्णन उपनिषदों में किया जा रहा है। और असीम भाव वाला, इतना सूक्ष्म होते हुए भी, इतना छोटा होते हुए भी, आप देखो कि आपके फोन में, आपके फोन में, आपके कंप्यूटर में हार्ड डिस्क, माइक्रोचिप, कई चीजें लगती हैं, लेकिन कई चीजें माइक्रोचिप वगैरह लगी हैं, छोटी होती हैं, लेकिन फिर भी इतनी छोटी तो नहीं होती, और उनका मेमोरी फुल हो जाएगा, उनका जो मेमोरी है वो फुल हो जाएगा, डाटा फुल हो जाएगा। आप परेशान हो जाते हो, मेमोरी फुल हो गया, मेमोरी फुल हो गया। आजकल Whatsapp पे लोग खूब मैसेज भेजते हैं, खूब मैसेज भेजते हैं, मेमोरी फुल कर देते हैं। लेकिन ये कितना सूक्ष्म है, कितना सूक्ष्म है, और इसका मेमोरी कभी फुल नहीं होता। ठीक है जी। सौ जन्म भी ले लोगे तो सौ जन्मों का डाटा भी स्टोर करके रख लेगा, कर्म संस्कारों को स्टोर करके रख लेगा। ठीक है। तो ये चीजें हैं, रहस्य है, जीव का रहस्य है, अंतःकरण का भी रहस्य है, बहुत सूक्ष्म विषय है ये। तो चलिए जीव के बारे में इस तरह से बताया गया है इस श्लोक के अंदर कि वह इतना सूक्ष्म होते हुए क्या है, इतना सूक्ष्म होते हुए जो जीव है असीम भाव वाला है, उसकी भावनाओं की कोई सीमा नहीं है, भाव तरंगे उसमें इतनी उठती हैं कि एंडलेस है।
ठीक है, तो इस प्रकार से यहां पर कहने की बात कही गई है। और उन्हीं भावनाओं के दम पर, उन्हीं भाव तरंगों की शक्ति से जो जीव है इस शरीर के ऊपर कंट्रोल रखता है, उसकी भोग वृत्ति बनी रहती है शरीर के माध्यम से, और वो कर्म करने की इच्छाएं, डिजायर्स, कामनाएं उसे बार बार शरीर धारण करने के लिए विवश करती हैं, और पुनरपि जननम पुनरपि मरणम का चक्कर जो है लगा रहता है। जीव की यही गति है, काल चक्र में वो घूमता रहता है। ठीक है, फिर जब उसे समझ में आ जाएगी बात कि नहीं मुझे इसके ऊपर जाना है, मुझे मुक्ति चाहिए, तो फिर वो उसकी यात्रा शुरू करेगा इसी शरीर के माध्यम से, मनुष्य देह के माध्यम से। बड़े भाग मानुष तन पावा सुर दुर्लभ सदग्रंथ ही गावा, साधन धाम मोक्ष करी द्वारा, पाई न जेही परलोक सवारा। ठीक है, तो ह्यूमन बॉडी, मनुष्य का शरीर, क्राउन ऑफ क्रिएशन भी इसे कहा गया, सृष्टि का सिरमौर, मोक्ष का साधन बनता है, योग का साधन बनता है। भोग का साधन तो सभी हैं, जितने भी योनियां हैं, जितने भी शरीर हैं, सब भोग का साधन है, लेकिन मोक्ष का साधन, योग का साधन यह शरीर ही है। ठीक है, तो ये चीज है। तो इसीलिए हमें ये सोचना समझना है, विचार करना है, विचार करके सोच समझकर हमें इस मार्ग पर आगे बढ़ना चाहिए। तो चलिए अब आपके कमेंट्स पर ध्यान देते हैं, आपने क्या लिखा है उसको देख लेते हैं और फिर इसको विराम देंगे चर्चा को। जगत नारायण जी अभिनंदन है। जमाल खान जी, वेदांत के अनुसार फलदाता ईश्वर है, मीमांसा के अनुसार कर्म स्वयं है, दोनों में विरोध क्यों है, कृपया समझाएं। वेदांत के अनुसार फलदाता जो है ईश्वर है, मेरे ख्याल से अद्वैत वेदांत में तो ऐसी मान्यता नहीं है। ठीक है, जो वेदांत का प्रथम चरण जिसको कहा जाता है उसमें ऐसी मान्यता नहीं है। ठीक है, दूसरी बात क्या है कि मीमांसा क्या है, मीमांसा क्या है पहले ये समझिएगा। और जो दूसरे ग्रंथ लिखे गए हैं वो एक अनुसंधान की प्रक्रिया में लिखे गए हैं, तो उन बातों का एक्सेप्टेंस सबसे पहले है जो सामने दिखाई दे रहा है, खासकर मीमांसा के अंदर जो सामने दिखाई दे रहा है, तो उन बातों का जो स्वीकार्य है वो सबसे पहले होता है। तो कर्म ही फलदाता है, कर्म के, क्योंकि जब तक कर्म नहीं होगा तो क्या ईश्वर फल दे देगा, प्रश्न ये है। अब यहीं पर बातें आ जाती है ना। एक बात बताइए कि भक्त पर कृपा होनी चाहिए, ये भगवान की इच्छा है कि भक्त की इच्छा है?
क्या भक्त अगर भक्ति ना करे तो क्या भगवान कृपा करेंगे? नहीं करेंगे। अगर नहीं करेंगे कृपा तो सारी बातें तो निर्भर भक्ति पर हो गई ना, भक्त और भक्ति पर सारी बातें टिक गई, सारी सीमा कहां पर निर्भर हो गई? भैया तुमको भगवान की कृपा चाहिए तो तुम भगवान की भक्ति करो, ये कह दिया गया। जब ये कह दिया गया मतलब भगवान अपनी मर्जी से किसी पर कृपा नहीं करेगा, जो भक्ति करेगा उसके ऊपर करेगा, जो नहीं करेगा उसके ऊपर नहीं करेगा, ये वाली बात आ जाएगी फिर। तो भगवान की कोई अपनी मर्जी दिख नहीं रही है इसमें। तो अगर कर्मों कर्म फल नहीं देते, ईश्वर देता है, तो ईश्वर क्या बिना कर्म के भी फल दे देगा? प्रश्न ये है। ठीक है, ईश्वर क्या बिना कर्म के भी फल दे देगा? तो अब वेदांत में कई मान्यताएं हैं, ठीक है, तो कुछ मान्यताएं ऐसी हैं जैसे कि आप, जैसे कि गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं, तो अगर हम ले लें उनकी, गोस्वामी तुलसीदास जी की जो मान्यता है विशिष्टाद्वैत से मिलती है। ये वेदांत के विभाजन बाद, बाद में हुए, मध्यकालीन युग में जो भक्ति युग आया उसमें विभाजन हुआ है और उसमें कर्म की प्रधानता कम हो गई, ईश्वर निर्भरता की प्रधानता बढ़ गई। नहीं तो अगर कर्म की प्रधानता होती तो कहानी कुछ और हो जाती। फिर कर्म की प्रधानता कब थी? जब सिकंदर का आक्रमण हुआ था, उस समय चाणक्य जैसा गुरु, चाणक्य जैसा कर्मशील व्यक्ति, कर्म गुरु जो है वेदांती वैदिक गुरु इस देश में थे, जिन्होंने ये नहीं सिखाया कि तुम ईश्वर से प्रार्थना करो, जिन्होंने ये सिखाया कि सेना खड़ी करो, सिकंदर आ रहा है, सेना खड़ी करो, संगठित हो जाओ, सारे राज्यों को संगठित किया, कर्म करके दिखाया। ठीक है, तो चाणक्य क्या थे? वैदिक थे, कर्मकांडी ब्राह्मणों के, के कुल में उनका जन्म हुआ था, तो मीमांसा की विचारधारा हावी थी। मीमांसा क्यों एक्टिव हो गई ये बताइए? क्यों आज भी अगर आप जाएंगे हिंदू धर्म के अंदर तो आज भी जो घर घर के अंदर जो विचारधारा प्रवेश करके बैठी हुई है ना, वो मीमांसा की विचारधारा है। ये जितने भी पर्व त्योहार मनाए जाते हैं कि आज दिवाली मनानी है, आज पूर्णिमा है, आज अमावस्या है, पूर्णिमा को ये करना है, अमावस्या को ये करना है, दिवाली में ये वाली पूजा करनी है, मकर संक्रांति में गंगा स्नान करना है, ये सारे नियम किसने दिए हैं पता है आपको? मीमांसा ने दिए हैं।
आज भी हिंदू समाज के घर घर में जो विचारधारा काम करती है वो मीमांसा शास्त्र की विचारधारा है। आचार्य कुमारिल भट्ट, जैमिनी ऋषि, और वो क्या सिखाते हैं? कर्मठता सिखाते हैं, वो कर्म सिखाते हैं। वो ये नहीं कहते हैं कि तुम ईश्वर पर निर्भर होकर बैठ जाओ। और यही कारण था और इसी विचारधारा के चाणक्य थे, इसीलिए सिकंदर जैसे योद्धा को भी बैकफुट कर दिया। लेकिन जो बाद में विचारधारा आई, मध्यकालीन युग में जो विचारधारा आई, उसने लोगों को ईश्वर पर इतना निर्भर होना सिखा दिया कि सब कुछ, सारी जिम्मेदारी छोड़कर राम राम कृष्ण कृष्ण, छोड़ो जी, खत्म करो। इसीलिए मैं कहता हूं अंधकार युग लाना है इस देश के अंदर तो ईश्वर निर्भरता लेकर आओ। अगर अंधकार युग लेकर आना है तो ईश्वर निर्भरता लेकर आओ, और नहीं तो फिर कर्म में विश्वास करो और टेक्निक में विश्वास करो। महर्षि पतंजलि टेक्निक में विश्वास करते हैं, यूज द टेक्निक. माया को कंट्रोल में लाना है, इंद्रियों को कंट्रोल में ले आना है, जीवन को मैनेज करना है, थॉट्स को कंट्रोल करना है, तो यूज द टेक्निक्स। ठीक है, तो ये समझ लीजिए अच्छे से। तो अब प्रश्न ये उठता है, क्या कोई ईश्वर, क्या कोई परमात्मा अगर व्यक्ति कर्म ना करे तो वो फल देने का दम रखता है? कोई कहे कि मैं खाना नहीं खाऊंगा, मेरा पेट भर दे भगवान, ठीक है ना, मैं खाना नहीं खाऊंगा, मेरा पेट भगवान भर दे, ठीक है। हाँ, अगर वो कुछ टेक्निक यूज करे तो शायद हो जाए, लेकिन कब तक और कितने लोगों के साथ, कितने लोगों के साथ, किसी एक के साथ या सबके साथ? हाउ मैनी पीपल? ठीक है, तो अगर किसी एक व्यक्ति के साथ ऐसा हो रहा है कि वो खाना नहीं खा रहा है और उसका पेट भर रहा है, दूसरे भी लोग भगवान का नाम ले रहे हैं, वो भी खाना नहीं खा रहे हैं, लेकिन भगवान उनका पेट नहीं भर रहा। द्रौपदी का चीर बढ़ रहा है तो क्या सबका चीर बढ़ रहा है? क्या सबकी लाज बच रही है? अगर द्रौपदी की लाज बच रही है तो क्या सबकी लाज बच जा रही है? यहां प्रश्न है, इस पर हम पूरा वीडियो कर चुके हैं। क्या भगवान सब पर कृपा कर देते हैं क्या? तो शक्ति किसके पास है? सारी बातें निर्भर कहां करती है? यहां पर। आपके अंदर में क्या है, आपका योग बल कितना है, आपके अंदर भक्ति की शक्ति कितनी है, सारी बातें इस पर निर्भर करती हैं कि ना कि भगवान पर निर्भर करती हैं। अगर भगवान पर निर्भर करती है तो भगवान की मर्जी फिर।
वो किस पे कृपा करेगा, नहीं करेगा। भगवान राम चाहते तो दशरथ जी को मोक्ष दे देते, लेकिन दशरथ को मोक्ष नहीं मिला। दशरथ गए सुरधाम, दशरथ गए सुरधाम, ये लिखा हुआ है। सुरधाम मतलब स्वर्ग की प्राप्ति। मोक्ष होना, स्वर्ग होना अलग चीज है, कर्म का फल। अगर भगवान राम केवट के पास गए, अगर भगवान राम शबरी के पास पहुंचे, तो उनके कर्मों का फल देने ही पहुंचे, उनकी तपस्या का फल देने ही पहुंचे। तो सारी बातें निर्भर किसके ऊपर करती हैं? स्वयं भक्त के ऊपर निर्भर करती है, ना कि भगवान पर निर्भर करती है। तो कुल मिलाकर कर्म पर ही तो निर्भरता बन गई ना। अगर आपको भगवान की भी कृपा प्राप्त करनी है तो आपको उसके संदर्भ में कर्म करना है, ठीक है। तो क्या अगर कर्म नहीं होगा तो क्या भगवान करके दिखा देगा? क्या बिना खाए सबका पेट भर के दिखा देगा? और कितने दिन तक दिखा देगा, कब तक दिखा देगा? क्या जीवन भर के लिए वो किसी का पेट भरेगा बिना खाए? बिना खाए क्या जीवन भर के लिए वो अपना पेट भरेगा किसी का? और क्या कितने आदमी का, कितने लोगों का पेट भरेगा बिना खाए? तो बहुत सारी बातें। तो इसीलिए कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, ये बात साफ साफ एक गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिख दी। अच्छी बात है कि उसने क्या किया है, कर्म को प्रधान बनाकर रचना कर दी है। अब जो होना है उस कर्म के सिद्धांत से होना है। यहां तक कि जब रामचरितमानस में बड़ा सुंदर प्रसंग आता है, भगवान राम जब वनवास जाते हैं और पहले दिन वनवास में निषाद राज के यहाँ वो रुकते हैं, ठीक है। अब निषाद राज भाई वो कहते, निषाद राज कहते हैं कि चलिए आप मेरे घर चलिए, वहां सो जाइएगा, ठीक है। तो भगवान राम कहते हैं कि नहीं, मैं वनवासी हो चुका हूं, इसलिए मैं किसी नगर घर में नहीं जाऊंगा, वन की स्थिति में ही सोऊंगा। तो उन्होंने जो सूखे पत्ते थे, पुआल आदि जो होता है, इसको हम परली बोलते हैं, तो परली आदियों का जो एक चटाई जैसा बनाकर उनको वहां पर सोने के लिए उन्होंने दे दिया। लक्ष्मण जी जागे रहे, निषाद राज जागे रहे, दोनों आपस में बातें रहे कि कितना कष्ट भोगना पड़ रहा है। तो वहां पर गोस्वामी जी लिख रहे हैं, काहू न को सुख दुख कर दाता, निज कृत कर्म भोग सब भ्राता। कोई किसी को सुख दुख देने वाला है नहीं, निज कृत कर्मों से ही सब आने वाला, ठीक है। तो वेदांत के अनुसार ईश्वर कर्मों का फल देने वाला है। अद्वैत में यह मान्यता नहीं, अद्वैत इसको नहीं मानता है। हाँ, दूसरे वेदांती जो बाद में हुए वो उसको ऐसा वो कहते हैं कि ईश्वर फल देने वाला है, लेकिन व्यवहारिकता में चीजें प्रूव हो जानी चाहिए कि ईश्वर ही देने वाला। मैं नहीं भी खाऊंगा और ईश्वर का नाम लूंगा तो मेरा पेट जो है भर जाएगा बढ़िया से, और मेरा स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, पूरी ताकत भी बनी रहेगी। ये चीज घटनी चाहिए और सब लोगों के साथ घटनी चाहिए जो भी भगवान का नाम लेकर करे।
ठीक है, तो हम मानेंगे कि हाँ ये चीज है, ये चीज है, ठीक है। नहीं तो व्यक्ति निर्भर हो जाएगा, हर बात व्यक्ति पर निर्भर करेगा, भगवान पर निर्भर नहीं करेगा। हर बात व्यक्ति पर निर्भर करना शुरू कर देगा, ईश्वर पर निर्भर नहीं करेगा। व्यक्ति खुद कैसा है, उसके अपने कर्म कैसे, उसकी अपनी भक्ति कैसी है, उसका अपना योग कैसा है। अगर उस भक्ति में शक्ति है तो ठीक है, नहीं तो नहीं होगा। ये बात यहां पर आ जाएगी। तो फिर निर्भरता तो उसी के ऊपर आ गई ना, भगवान पे कुछ निर्भर रहा ही नहीं फिर, ठीक। तो ये चीज है। हाँ ठीक है, पहले के जमाने में हम जो है सत्ता को मान करके भाई उसने जो किया वो सही किया, जबकि हो रहा है कर्मों से ही, हो तो रहा है कर्मों से ही और प्रकृति के सिद्धांत से ही हो रहा है सब। लेकिन अल्टीमेटली मान लीजिए कोई घटना घट गई, कहीं पर बहुत बुरी घटना घट गई, आप कुछ भी नहीं कर पाए, कोई कुछ भी नहीं कर पाया और घटना घट गई। जैसे आजकल लोग अफगानिस्तान के बारे में कुछ कुछ कह रहे हैं, तो मान लोगे ना, अंततः कह दोगे कि भाई ऊपर वाले की इच्छा थी, ऊपर वाला यही चाहता था, ये कह दोगे। लेकिन सच्चाई ये है कि सारा खेल नेचर का है, प्रकृति का है, और जो प्रकृति है वो स्टेबिलिटी किसी को नहीं देती है, ये ध्यान रखिएगा। वो राजा को रंक, रंक को राजा बनाती रहती है, वो फेरबदल करती रहती है। कोई सोचे कि मेरी पावर और मेरी सत्ता स्टेबल रहेगी, अंधविश्वासी है वो। किसी की सत्ता को वो स्टेबल होने नहीं देती, क्योंकि चेंज उसका सिद्धांत है, परिवर्तन उसका नियम है। वो लोग बदल देगी, आदमी के विचार बदल देगी, दिमाग बदल देगी, बहुत कुछ बदल देगी, ठीक है। तो क्या-क्या बदल देगी इसका अंदाजा लगाना मुश्किल है। हाँ, नेचर जो है वो पाप को भी बना के रखती है, पुण्य को भी बना के रखती है। लेकिन तुम क्या ईश्वर के बारे में मान लोगे कि ईश्वर पाप को बना के रखता है? अगर आप कहते हो कि ईश्वर फल देने वाला है तो इट मीन्स कि वो पापियों को भी फल देता है। कौन सा फल देता है? अच्छे वाले फल उनको दे देता है। फिर तो जितने भी बुरी चीजें हैं उसका कारण ईश्वर ही तो है फिर, ठीक। तो फिर आप कॉन्सेप्ट ले आओगे शैतान का कि नहीं नहीं, शैतान हमेशा ईश्वर के विरुद्ध में लगा रहता है। फिर शैतानी कॉन्सेप्ट यहां पर आ जाएगा। फिर इसका मतलब ये आ गया कि ईश्वर इज लिमिटेड, कोई ऐसी पावर है जो गॉड की पावर को लिमिट कर रही है, रोक रही है, जिसको हम शैतान कह रहे हैं, इविल पावर कह रहे हैं, जिसका कोई कॉन्सेप्चुअल फिगर सनातन धर्म में नहीं है। किसी भी शास्त्र में शैतान के बारे में नहीं बताया हुआ।
हाँ, माया का रूप है, गुणों का रूप है। तामसी गुण हावी होगा, तमोगुण रजोगुण जब मिल जाएंगे तो पाप पैदा करेंगे। रजोगुण और तमोगुण के मिलने से पाप बढ़ता है। पापी व्यक्ति, आदमी पाप, जिस व्यक्ति के ऊपर रजोगुण तमोगुण मिलकर हावी हो जाएंगे वो व्यक्ति पाप की ओर आगे बढ़ेगा, पाप कर्म की ओर आगे बढ़ेगा। ठीक है, तो ये ये कॉन्सेप्ट यहां पर है, ना कि इविल का। तो इविल प्रकृति के अंदर ही है, इविल प्रकृति का गुण है, एक नेचर का एक गुण है इविल। वो रहेगा रहेगा, वो हमेशा उसको बना के रखेगी, छोड़ेगी नहीं कभी। ठीक, तो तमोगुण रजोगुण सतोगुण ये बनेगा बनेगा। जब सतोगुण और रजोगुण मिलेगा तो पुण्य कर्म होगा। ठीक, तो ये कॉन्सेप्ट फिर आ जाता है। तो इसीलिए जो प्रैक्टिकल है, जो व्यवहारिक है, वो यही दिखाई देता है कि कर्मों कर्मों में ही फल देने की क्षमता होती है, कर्म ही फल पैदा कर देते हैं, एक्शन ही रिएक्शन को डिसाइड करता है। ठीक है, हमने एक बॉल जोर से दीवार पे मारा, वो बॉल टकराकर पीछे कितनी दूर जाएगा, ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि कितनी जोर से बॉल को मारा गया। तो एक्शन, जो रिएक्शन आने वाला है वो किस पर निर्भर है? एक्शन के ऊपर निर्भर है। ये फिलॉसफी है मीमांसा की, बिल्कुल न्यूटन लॉ की तरह। मीमांसा का जो ये कर्म सिद्धांत है न्यूटन के लॉ की तरह है वो एकदम। न्यूटन का जो एक्शन रिएक्शन हम लॉ पढ़ते हैं, मीमांसा बिल्कुल वैसे ही कहती है कि जैसा कर्म होगा वैसा फल आपको मिल जाएगा। अगर बहुत तेज से आप पूरा खींचकर दीवार पर अगर एक स्पंज का गेंद मारो तो वो उतनी ही तेज से वापस आएगा, अगर धीरे मारोगे तो धीरे से वापस आएगा। तो मीमांसा इस फिलॉसफी पर अपनी बात को रखती है कि कर्म के अंदर ही फल देने की क्षमता है और उसी क्षमता को वो कहते हैं अपूर्व की शक्ति, अपूर्व का सिद्धांत। ठीक ना। और इसी फिलॉसफी के आधार पर उन्होंने कर्मकांड सिद्धांत दिया कि जैसा हम एक्शन लेंगे वैसा रिएक्शन होगा। इसीलिए उन्होंने कर्मकांड सिद्धांत दिया, पूजा पाठ के नियम बनाए, व्रत उपवास के नियम बनाए, खास खास तिथियों पर जब ग्रहों का बुरा प्रभाव होता है, जैसे कि मकर संक्रांति, मकर राशि में सूर्य का प्रवेश, मकर राशि शनि की राशि है, सूर्य का प्रवेश ग्रहों का, ये फिर एस्ट्रोलॉजिकल है सारी चीजें, ठीक है ना। ग्रहों का सूर्य का प्रवेश होने से एक नकारात्मक माहौल बनता है, इसीलिए उस दिन जो है आप तेल मसाले वाली चीजें ना खाओ, खिचड़ी खाओ, कुछ जगहों पर लोग चूड़ा दही खाते हैं, दही का सेवन ज्यादा करते हैं, और गंगा स्नान करो।
सुबह जल्दी उठकर स्नान करो, ध्यान करो उस दिन, दान पुण्य करो उस दिन, हो सके तो बुजुर्गों को, गरीबों को दान देकर आओ मकर संक्रांति के दिन। तो जितने भी ये नियम बनाए गए हैं सनातन धर्म में पर्व त्योहारों का, यह सब कर्म के आधार पर बनाए गए कि हाउ टू, प्रकृति कैसी है, प्रकृति को समझो और उसके अनुसार कर्म करो। कर्मों से ही तुम्हें सुख और शांति का अनुभव होगा। प्रकृति को संतुलित करने के लिए कर्मकांड का सिद्धांत दिया गया। तो मीमांसा हंड्रेड परसेंट जिसको कहते हैं टोटली ये फिलॉसफी देता है। बिल्कुल न्यूटन का जो एक्शन रिएक्शन लॉ है उसके अनुसार, ये बात अलग है कि न्यूटन बेचारा बहुत बाद में आया, मीमांसा तो हजारों वर्ष पहले लिख दी थी जैमिनी ऋषि ने, कि जितना मेजरमेंट आपका एक्शन का होगा उतना ही रिएक्शन सामने से आने वाला है। बस स्ट्रांग बिलीफ, स्ट्रांगली बिलीव है मीमांसा का। बस ये है कि चलो हम ये फिजिकल मोशन के बारे में बात कर रहे हैं, वो कर्मा के बारे में यही मानते हैं। वो कर्म में यही मानते हैं कि भैया जितना कर्म करोगे, जैसा कर्म करोगे, वापस लौटकर तुम्हारे जीवन में वैसे ही आने वाला है। ठीक है, जैसी करनी वैसी भरनी, ठीक है, ये सिद्धांत। लेकिन कर्म का फल फल भी कौन देगा? तो मीमांसा कहता है कि नहीं जी, कोई ईश्वर नहीं देगा। आ, वही बात जो न्यूटन लॉ प्रूव करता है कि अगर धीरे से गेंद मारोगे तो गेंद भी वापस लौट के धीरे से आएगी, खूब खींच कर मारोगे तो गेंद भी उतनी फोर्स से वापस लौटेगी। तो मीमांसा कहता है कि ये चीज है, कर्म का जो फल है वो कर्म के अंदर ही है, कहीं और नहीं। उसको उन्होंने कहा अपूर्व की शक्ति, क्योंकि कर्मों का फल तुरंत नहीं मिलता, कई बार कई समय बाद मिलता है। अब हम अगर फिजिकल वर्ल्ड में हम देखें, मटेरियल वर्ल्ड में हम देखें, तो हमारे पूर्वजों ने खूब पेड़ काटे, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ वर्षों तक उसका फल नहीं आया था, अब आ रहा है फल। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, पेड़ के कटने से पोल्यूशन बढ़ रहा है, ऑक्सीजन लेवल डाउन हो रहा है, फल आ रहा है अब। तो इतने सालों बाद फल आ रहा है, 200 वर्षों बाद फल आ रहा है। 200 वर्षों पहले पेड़ की कटाई बहुत बड़े लेवल पे हुई थी पूरी दुनिया में। जनसंख्या जो थी बहुत तेजी से मानव जनसंख्या बढ़ रही थी, अब बढ़ चुकी है, कई देशों में तो बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, अब बढ़ चुकी है। लेकिन अब जो है हमें रिजल्ट मिल रहा है, पेड़ों के काटने का जो दुष्परिणाम है अब हमें मिल रहा है, और आगे और भुगतना है अभी, क्योंकि जनसंख्या नियंत्रण के लिए कोई मानवीय विचारधारा नहीं है।
सोच नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए समस्याएं बढ़नी है। तो फल तो आ रहा है ना, अब आ रहा है फल। तो कई चीजों, अब 200 सालों में एक आदमी का दो बार जन, शायद दो बार जन्म हो जाएगा उसका, तो दो बार मरकर दो बार पैदा हो जाएगा पुनर्जन्म के सिद्धांत के अनुसार, ठीक है। तो अपने कर्मों का फल भोगेगा। तो बाद में जो कर्मों का फल मिलता है, जो प्रारब्ध के हमें रूप में जो कर्मों का फल आता है, वो कैसे आता है? अपूर्व की शक्ति से आता है। अपूर्व सिद्धांत, मीमांसा का जो अपूर्व सिद्धांत है उसके अनुसार आता है, ठीक है। तो क्योंकि ईश्वर को भावातीत माना गया है, तो ईश्वर की कोई मर्जी नहीं होती कि फलाने व्यक्ति पर कृपा करना है या फलाने व्यक्ति पर कृपा नहीं करना, उसकी कोई मर्जी नहीं होती। एक प्रोटोकॉल सेट है, एक सिद्धांतिक चीज उसने सेट कर दी है कि भाई जो ऐसे कर्म करेगा उसके साथ ऐसा होगा, जो ऐसे कर्म करेगा उसके साथ ऐसा होगा। तो इस तरह से कर्म के सिद्धांत पर वो अपना चीजों को चलाना शुरू कर देता है। तो ये चीजें इस पर, ये मान्यता है, ये समझ विकसित की गई है मीमांसा के अंदर। तो इसमें ईश्वर कुछ कर लेगा कर्म के उसमें, या उसको, हाँ, एक एक नियम बताया गया है कि कर्मों से बचने के लिए प्रायश्चित का एक नियम दिया गया है कि थोड़ा सा आपको राहत मिल जाएगी अगर आप किसी पाप कर्म आपसे हो गया है, निषिद्ध कर्म हो गया है, तो उसका प्रायश्चित कर्म, बस, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। विक्रम सिंह जी, गोपाल शर्मा, बलदाऊ नाथ योगी, नरोत्तम मिश्रा, ललित गर्ग, बद्री लाल, अनिल कुमार, एसपी सैनी, राम निवास मीना, अमृत सिंह, पाल सिंह। गुरुदेव, इस मृत्यु लोक में शरीर तो मरण धर्मा है, तो फिर हनुमान जी, शिव जी, शंकर, अश्वत्थामा और गुरु कृपाचार्य शरीर में अमर कैसे? अमर तो लिखा ही नहीं गया, कहाँ लिखा गया कि अमर होगा? क्या बात करते हैं? पहली बात तो ये प्रमाण दीजिए कि अमर हो गए। और शिव जी की बात नहीं आती, शिव जी की गणना उसमें नहीं, ठीक है ना। परशुराम हैं, कृपाचार्य हैं और अश्वत्थामा है, हनुमान जी हैं और एक और है कोई, भगवान शिव का नाम उसमें नहीं आता, ये ध्यान रखिएगा। वो श्लोक है एक, मैं श्लोक आपको पढ़कर मैं बता भी दूंगा कि संभवतः महाभारत का ही श्लोक है जिसमें पांच लोगों का नाम लिया गया है, ठीक है। पांच लोगों का नाम लेकर अंत में लिखा गया है चीर जीविना। अमर शब्द का प्रयोग नहीं है, अमर लिखा होगा तो अमृत शब्द का प्रयोग होगा, अमर शब्द का प्रयोग होगा, अविनाशी शब्द का प्रयोग होगा, लेकिन उनको लिखा गया है चीर जीविना। चीर जीवी मतलब लंबी आयु, हजारों वर्ष की आयु।
ठीक है, तो हनुमान जी, अश्वत्थामा जी, कृपाचार्य जी और परशुराम जी, एक नाम भगवान परशुराम का है, ठीक है, और एक और नाम है, वो नाम मैं थोड़ा सा भूल रहा हूं, एक और नाम है। तो इन पांच लोगों को, उसमें भगवान शिव का नाम नहीं है, इतना ध्यान रखिए। शिव अजन्मा है, जो अजन्मा है उसकी आयु का कोई मतलब नहीं, ठीक है जी। तो इसीलिए शिव का नाम है ही नहीं। वो तो ये अमरता तो बात उसकी होगी ना जिसने शरीर में जन्म लिया है। शिव प्रकट होते हैं, शिव अपनी इच्छा से अपने आप को आ, सामने ले आते हैं किसी भावना के वशीभूत, लेकिन शिव अजन्मा है तो उसके लिए उसके ऊपर लागू ही नहीं होगा ये। तो अब उनके लिए क्या शब्द जो श्लोक है उसको कहा गया है चीरजीवी। वहां पर अंत में जो शब्द लिखा गया है चीरजीवी, अमर नहीं हुए, लंबी आयु वाले हुए। और फिर जो योगी, जो जैसे अश्वत्थामा था, तो अश्वत्थामा के बारे में कहा गया कि मृत्यु के बाद प्रेत योनि में भटकने लगा। हनुमान जी ने समाधि ले ली, ठीक ना, योग समाधि से उन्होंने अपने आप को लीन किया, उन्होंने अपने आप को, ये मान्यता है। अब जो है कृपाचार्य आदि के लिए भी इसी तरह की बातें हैं, समाधि वाली बातें हैं, द्रोणाचार्य आदि। कृपाचार्य हैं, द्रोणाचार्य सॉरी नहीं है, द्रोणाचार्य की तो मृत्यु हो गई थी। तो ये चर्चा है। भगवान परशुराम हैं, उन्होंने समाधि ली भगवान राम को अपनी जिम्मेदारी देने के बाद, ठीक है। हाँ, कुछ लोगों को वो शिक्षाएं देते रहे उसके बाद भी, ऐसी बात नहीं है। आवश्यकता पड़ने पर देव कृपा से अगर किसी को कुछ सिखाना था, कुछ बताना था, तो वो उन्होंने काम किया। बाकी अपना अभियान रोक दिया था जब भगवान राम आए, तो परशुराम जी का जो अभियान था वो रुक गया था भगवान राम के आने के बाद। उन्होंने अपना धनुष दे दिया था भगवान राम कि अब ये धनुष तुम संभालो। तो ये चीज घटना घटी थी। तो इसीलिए तो परशुराम जी का नाम आता है, कृपाचार्य का नाम आता है, अश्वत्थामा का नाम आता है और हनुमान जी का नाम आता है और एक और नाम आता है जो मेरे अभी स्मरण में नहीं है। तो पांच लोगों का नाम जो आता है और उनको चिरजीवी कहा गया। चिरजीवी मतलब लंबी आयु वाले, ना कि अमर। ये हमने उसका अर्थ निकाल दिया है अमर और उसका प्रचार कर दिया है, और प्रचार कर दिया है हमने, उसी को मान के बैठ गया। लेकिन आप उस श्लोक को पढ़िए, निकालिए, ढूंढिए, इंटरनेट पे भी शायद मिल जाए। वहां पर अमर शब्द का प्रयोग है या चिरजीवी शब्द का प्रयोग है, ठीक है। तो चिरजीवी शब्द का प्रयोग है, लंबी दीर्घ आयु वाले। बहुत लंबा समय हो जाने के बाद इन्होंने योग समाधि के मार्ग से अपने देह का त्याग किया था। सिर्फ अश्वत्थामा था जो कि प्रेत योनि में गया था, ऐसी चर्चा है।
रोमेश चोपड़ा जी, रमेश पेशवानी जी, माधुरी कोल्हे जी, दूर देवराम बंकर जी, भूप सिंह खिच्चर जी, रूपलाल विश्वकर्मा, अजीत कुमार किशु, जय सच्चिदानंद है कल्याण भाव रखने वाले संत भगवान, क्या जीव स्थूल इंद्रियों और अंतःकरण से युक्त है या फिर नहीं? इंद्रियां सूक्ष्म होती हैं, स्थूल तो ये हाड़ मांस का देह है जो कि इंद्रियों की तरह, इंद्रियां जो सूक्ष्म हैं वही इनके, इनका यूज करती हैं, इनको प्रयोग में ले आती हैं। इंद्रियां सूक्ष्म होती हैं, ठीक। गुरुजी मैं आपसे यह सवाल पूछना चाहता हूँ, कन्हई कुमार, सोमनाथ शिंदे, उषा श्रीवास्तव, दर्शन पटेल, पूछना चाहता हूँ कि इतनी उम्र में जैसे कर्म किए हैं, ज्ञान योग से कर्म बंधन छूट सकते हैं या उसका प्रायश्चित करना पड़ेगा, या फिर किसी तरह से कर्म बंधन छुड़वाने की विधि बताओ। कर्म बंधन छुड़वाने की विधि योग मार्ग है जी, बिल्कुल ठीक ना, योग मार्ग के द्वारा ही कर्म बंधन छूटता है। रावत माइक्रो, गुरुजी प्रणाम, मैं जीव आत्मा को तत्व रूप में जानने के इच्छुक हूँ, उसके लिए उसके क्या लक्षण हैं? तत्व रूप में जानना चाहते हैं, ध्यान योग से समझिए, सिर्फ अध्ययन मात्र से नहीं होगा और तर्क से मात्र नहीं होगा। कुलदीप सिंह, योगेंद्र पंडित, राजू पाल, हरि पिंटू वासवा, इसके मिन्हास, हमारे ध्यान योग करने से परिवार के मृत व्यक्ति और पितरों को कुछ लाभ प्राप्त होगा? बिल्कुल होगा। आपके ध्यान योग करने से उनको भी लाभ प्राप्त होगा, निश्चय ही होगा। यह एक अलग विज्ञान है वैसे, इसलिए बहुत ज़्यादा मैं इसका विस्तार नहीं करूंगा। आपने जो प्रश्न किया है बस उतना कि हाँ लाभ होगा, ठीक है। जय श्री कृष्ण। गुरु जी ध्यान करते समय गलत गलत बातें याद आता है, कब भटक जाता हूँ पता ही नहीं चलता। बिल्कुल सबके साथ होता है ऐसा, सबके साथ होता है, लेकिन सही गाइडेंस में और सही प्रोसेस में अगर ध्यान को आगे बढ़ाएंगे तो इससे बहुत जल्दी निजात पा लेंगे, मुक्त हो जाएंगे। गुरु जी जीव का अस्तित्व इतना सूक्ष्म बताने का यह मतलब निकलता है कि जीव का स्वरूप मूलतः भ्रम मात्र है। जीव का स्वरूप भ्रम कैसे है भाई? इतना सूक्ष्म है जितना है, ठीक है, भ्रम थोड़ी ना हुआ, जीव तो है ही, ये तो लिखा ही जा रहा है कि जीव है, भ्रम थोड़ी ना लिखा जा रहा है, सूक्ष्म है, अति सूक्ष्म है, जो तुम मेजरमेंट में नहीं ला सकते, इतना सूक्ष्म है जीव का रूप। आप उसको भ्रम मात्र, आप अपनी बुद्धि से उसका कंक्लूजन भ्रम मात्र निकाल रहे हैं, ठीक है, ना कि वहां पर भ्रम मात्र समझाया जा रहा है। वहां तो समझाया जा रहा है कि भाई अति सूक्ष्म होकर असीम भाव वाला है, अभी तो भावनाओं को पैदा कर रहा है, ठीक है। तो ये आपने जो भ्रम मात्र निकाला वो अपना डेरिवेशन है कि आपने डिराइव कर लिया कि इसका मतलब भ्रम होगा, ठीक है जी। तो भ्रम मात्र साधना से जानिए ना हर चीज को, तर्क से जानेंगे क्या।
मधु अवस्थी, गंभीर शाह, सुंदरलाल वर्मा, गुरु जी क्या आत्मा का साक्षात्कार होता है या नहीं? जी हाँ होता है। विमला शाह जी, शर्मानंद पंडित, नीतीश सिन्हा जी, अलका काले, बलवंत सिंह गोहिल, अभी अभी एस के एम, पंकज रघुवंशी, गुरु जी राम राम, चंद्रेश्वर पांडे जी। आत्मा का जब साक्षात्कार होता है तो जीव का भान कब होता है? उसी प्रोसेस में होता है। जब आप साक्षात्कार DHYAN YOG से हम साक्षात्कार की ओर आगे बढ़ेंगे तो आत्मा हमें समझ में आए उससे पहले जीव समझ में आ जाएगा। आत्मा समझ में आए उससे पहले जीव समझ में आ जाएगा। जीवछ मंडल जी, ओम मंत्र से पहले ओम का उच्चारण करने का क्या रहस्य समझाइए। ओम पूर्णमदा पूर्णमिदम पूर्णाद पूर्णाद पूर्णमुदच्यते। ओम मंत्र से पहले, ओम मंत्र कौन सा होता है? मंत्र से पहले ओम का उच्चारण करने का महत्व होता है, ठीक है। उसकी शुद्धता बनती है, उसकी पूर्णता बनती है। सरोज कृष्णानी जी, विनोद चंद्र गुरुदेव, माया महामाया में अंतर बताने की कृपा करें। माया और महामाया में अंतर बता, एक ही चीज है जी, अलग अलग चीज नहीं। भाव जैसे कि मित्र और परम मित्र, आत्मा परमात्मा एक ही चीज है। माया महामाया एक ही चीज है। बहुत बड़े रूप में जब हम उसका चिंतन करते हैं तो हम उसे महामाया कह देते हैं, ठीक है। और जब हम मात्र एक नॉर्मल वे में कहते हैं तो हम माया कहते हैं। वैसे ही आत्मा और परमात्मा है, एक ही चीज है। जब हम उसे सर्वव्यापी और बहुत विशाल रूप में हम उसका चिंतन करते हैं तो हम उसे परमात्मा कह देते हैं। जब हम उसे सूक्ष्म रूप में उसका चिंतन करते हैं तो हम उसे आत्मा कह देते हैं। लेकिन वो चीज एक ही है, अलग अलग चीज नहीं। अफंता प्रोडक्शन, ए के भट्ट गुरुजी प्रणाम। अकर्म का क्या फल होता है? ठीक है जी, अकर्म एक कॉन्सेप्ट है जो कि गीता के अंदर लिया गया है। कर्म और अकर्म की बातें किए गए हैं। तो कई बार क्या होता है कि करना ना करने के बराबर होता है और ना करना करने के बराबर होता है। कर्मण्य कर्म या पश्येद कर्मणि च कर्म या सप मनुष्येषु, तो ये भगवान ने यहाँ पर कहा है। तो सब बुद्धिमान जो कर्म अकर्म की गति को जानता है, ठीक है। तो भगवान कहते हैं कि अर्जुन एक योगी पुरुष कुछ ना करता हुआ भी वो संपूर्ण कर्म करने वाला है, और एक संसारिक मनुष्य कुछ ना करता हुआ सब कुछ फंसे जा रहा है। तू कह रहा है कि मैं कर्म नहीं करूंगा, लेकिन फिर भी तू कर्म बंधन में फंसेगा। और योगियों की भांति तो युद्ध कर कर भी कर्म बंधन में नहीं फंसेगा, ये भगवान समझाना चाहते हैं। इसीलिए अकर्म का कॉन्सेप्ट उन्होंने वहां पर लाया कि अकर्म क्या है, ठीक है। तो योगी कुछ ना करते हुए भी संपूर्ण कर्मों को करने वाले बन जाते हैं।
ठीक है, और एक सांसारिक मनुष्य कहे कि मैं कुछ नहीं करूंगा तो भी कर्म बंधन में फंसेगा, तो उसका अकर्म सिद्ध नहीं होगा फिर। ठीक, ये चीज है, वीडियो बनी हुई है, कर्म अकर्म विकर्म तीनों पर वीडियो बनी हुई है, उसके पीछे जाइए सुनिए उसको। पिछले मंत्र में अंगुष्ठ मात्र और अरगरव मात्र, ये कुछ कंफ्यूजन है। कोई कंफ्यूजन नहीं है, सूक्ष्म है। अरगरो मात्र का अर्थ भी वही है जो यहां पर अभी लिया गया, बाल के नोक के बराबर, ठीक ना, बाल के नोक के बराबर वही उसका अर्थ है। और अंगुष्ठ मात्र का अर्थ है अंगूठे की तरह परिमाण वाला, मतलब उतना महत्व रखने वाला, उतना इंपॉर्टेंट रखने वाला। ठीक है, आज मैं एग्जाम्पल क्या लेता हूं बताइए, बिजली और पंखे का। क्यों? क्योंकि आज के जमाने में ये बिजली पंखा है, इसीलिए जब उपनिषद लिखे गए तो संभवतः ऐसी व्यवस्थाएं नहीं होंगी, ठीक है, जिससे कि बिजली और पंखे का उदाहरण लिया जा सके। जैसे कि बिजली के बिना पंखा, वायरिंग, बल्ब, ट्यूब लगाना, ये सारी चीजें जो है क्या है, व्यर्थ हैं अगर बिजली नहीं है तो। ठीक, बिना जीव के ये शरीर, तो अंगुष्ठ मात्र लेने का यही मुख्य अर्थ है। बाकी अगर आप तर्क से समझना चाहते तो तर्क ढूंढते रहिए, तर्कों का अंत नहीं है। अगर DHYAN YOG से समझना चाहते तो DHYAN YOG में उतर जाइए। और वैसे भी बिना DHYAN YOG के चुनौती है कि कोई समझ के दिखा दे, चैलेंज है इस बात को, क्योंकि सही सही कॉन्सेप्ट वो समझ ले, असंभव है बिना DHYAN YOG के। सचिन मल, मलवल जी, जब वो DHYAN YOG करेगा अंतर्मुखी होगा, वही तरीका है जानने का। भगवान कृष्ण भी अर्जुन को इसलिए बार बार कह रहे हैं, जब तक वो करेगा ही नहीं सही रास्ते पर, तब तक समझने का कोई मतलब ही नहीं, कॉन्सेप्ट, सही कॉन्सेप्ट मिलने का प्रश्न ही नहीं उठता है, कहीं ना कहीं गड़बड़ जरूर हो जाएगा। नमस्कारम गुरुजी, ज्ञानेंद्रियां अंदर भी देखती हैं या बस बाहर? अंदर भी देखती हैं। वेद व्यास जी, अलका काले, ओम नमः शिवाय। वीरेंद्र यादव गुरुजी, जीव और शिव में क्या अंतर है? बहुत भारी अंतर है। शिव आत्मा है। DHYAN YOG का course ना किया हो तब तक उपनिषद का सही अर्थ ना समझकर वो भी भटकावे जैसे लगते हैं। जी हाँ, भटकावे जैसे लगेंगे ही लगेंगे, कितना भी सही समझो। चलिए ठीक है, इसी के साथ विचारों को मित्रों यहाँ विराम देंगे और बहुत बहुत आभार आप सभी का। बस इतना ध्यान रखिए कि आगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मात्र सब्सक्राइब करने वाले लोग ही अब प्रश्न कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। आगे ये और स्ट्रिक्ट हो सकता है क्योंकि प्रश्नों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है, समय ज़्यादा खिंचता है, तो।
अगर प्रश्न ज़्यादा नहीं हुए तो मैं तो सबको कवर कर ही लेता हूँ, ठीक है, आज भी कवर कर ही लिया, लेकिन हर चीज़ की एक मर्यादा सीमा ज़रूर होती है और क्षमताएं भी होती हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए जो है प्रश्नों की सीमा भी निश्चित भविष्य में की जाएगी, ठीक, ये चीज़ें हैं। तो इसीलिए चलिए, और DHYAN YOG का जो लोग COURSE अटेंड करने वाले हैं वो 29 अगस्त से DHYAN YOG का COURSE शुरू होगा, उसका रजिस्ट्रेशन चालू है। आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, पेमेंट कर कर MEMBERSHIP आप ले सकते हैं, ठीक है। MEMBERSHIP लेकर 29 तारीख से COURSE उनका चालू हो जाएगा, उनको लिस्ट में ऐड कर लिया जाएगा और उनका COURSE उस अपने टाइम पर शुरू हो जाएगा। दूसरी चीज़, ऑफलाइन मोड में जो साधना DHYAN YOG करना चाहते हैं, कई लोग कहते हैं ऑफलाइन मोड, ऑफलाइन मोड में हम करेंगे, हमको ऑनलाइन पर विश्वास नहीं है, ठीक है। हालांकि जो ऑनलाइन कर चुके हैं वो भली भांति जानते हैं कि क्या मिला है। तो हाँ ठीक है, कुछ लोगों के साथ समस्याएं हो सकती हैं कि भाई वो ऑफलाइन मोड में ही कर पाएंगे, तो निश्चय ही ऑफलाइन मोड में वैसे तो आपको ज़्यादा समय उसमें, अगर एक महीने का COURSE करेंगे, हाँ, लेकिन एक महीने का वो रहेगा नहीं, मैं बता देता हूँ, क्योंकि हम ऑफलाइन शुरू करने वाले हैं। ऑफलाइन मोड में आपको MEDITATION में ट्रेन करने का काम शुरू करने वाले हैं, लेकिन ऑफलाइन मोड में इंटरनेट के माध्यम से नहीं होगा, क्योंकि इंटरनेट के माध्यम से जो होता है उसको ऑनलाइन कहते हैं। आपको आमने सामने बैठना पड़ेगा, आपको वहाँ आना पड़ेगा। आप हर जगह नहीं पहुँच पाएंगे, जहाँ हम व्यवस्था करेंगे वहीं तो आएंगे ना, और जहाँ हमारे लिए पॉसिबल होगा हम वहाँ करेंगे व्यवस्था। तो अभी फ़िलहाल के लिए ये ऑफलाइन मोड की साधना जो है पटना के अंदर, पटना सिटी के अंदर, शहर के अंदर आप अगर ज्वाइन करना चाहते हैं ऑफलाइन मोड, तो सितंबर के महीने से, डेट अभी हम बताएंगे, अभी डेट फाइनल नहीं है, सितंबर के महीने से आप ऑफलाइन मोड के लिए तैयारी कर सकते हैं। अगर आप आना चाहते हैं तो उसके लिए मुझसे बात कर सकते हैं, Whatsapp मैसेज कीजिए। अगर ऑफलाइन मोड में ज्वाइन करना चाहते हैं तो आएंगे आप, लेकिन ऑफलाइन मोड में सेम COURSE होगा, सारी चीज़ें वैसे के वैसे फॉलो होंगी, लेकिन वो महीना भर के लिए नहीं होगा, वन मंथ के लिए नहीं होगा, क्योंकि एक महीना आपका भी बर्बाद होगा फिर। तो इसीलिए उसको शॉर्ट कर दिया जाएगा, टाइम टेकिंग उसमें कम किया जाएगा और एक साथ आपको ज़्यादा चीज़ें बताई जाएंगी। यहाँ पर क्या होता है कि आपको दिया भी जाता है और प्रैक्टिस करने का टाइम भी दिया जाता है कि भाई आपको इतना वीडियो दे दिया है, अब आप इसका अभ्यास कीजिए और बताइए आपको कैसा फील हो रहा है, कैसा एक्सपीरियंस हो रहा है। ये एक्सपीरियंस फिर पूछा जाता है, फीडबैक लिया जाता है लोगों का।
ठीक है। लेकिन जब ऑफलाइन मोड में होगा तो आपको साधना करवाई जाएगी, सामने बिठा कर करवाई जाएगी। हाँ, आपको बता देने के बाद आपको पूरा ही बताया जाएगा, टाइम देने वाली बात वहाँ पर फिर नहीं रहेगी। तो विद इन वीक, एक हफ्ते के अंदर पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा जो एक महीने में होता है। ऑफलाइन मोड में ये चलेगा, एक हफ्ता भी शायद ना लें, उससे भी कम समय में करेंगे, ठीक है। तीन से चार दिन के अंदर सारा कोर्स कंप्लीट किया जाएगा और आपको उसे सीखने के लिए उपस्थित होना पड़ेगा। अगर आप ऑफलाइन मोड के ही वो है कि नहीं भाई हमको ऑफलाइन में ही करना है, यू आर मोस्ट वेलकम, आप आइए। पटना के हमारे सेंटर पर आपको आना पड़ेगा, साधना केंद्र वहाँ आना पड़ेगा आपको, और वहाँ आकर आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ स्टे करने की व्यवस्था बताई जाएगी आपको, अगर संभव होगा हमारे पास तो हम आपको बताएंगे, नहीं तो आपको अपनी व्यवस्था करनी पड़ेगी। अगर आप आउट ऑफ पटना से आ रहे हैं, पटना के ही रहने वाले हैं, अगर आप पटना शहर के ही रहने वाले हैं या नज़दीक के रहने वाले हैं, पटना शहर के आसपास जो शहर है जहाँ से आना जाना पॉसिबल है, ठीक है, कि आप आ गए थोड़ा सा कोर्स करके फिर चले गए बाई ट्रेन, लोकल ट्रेन जो चलती रहती हैं उनके माध्यम से आए और चले गए, तो कुछ ऐसा आप कर सकते हैं, तो इट्स ओके, तो भी आप अटेंड कर सकते हैं। पटना में रहकर आप रहने वाले हैं यहीं के, इसी शहर के, और फिर अटेंड करना चाहते हैं तो भी आप ऑफलाइन मोड में अटेंड कर सकते हैं, तो तो बहुत ही आसान रहेगा आपके लिए। और आप बाहर से आके अटेंड करना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आप बात करिए, आप कैसे स्टे करेंगे, किस तरह से स्टे करेंगे, उस विषय में आप चर्चा कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है, लेकिन ऑफलाइन मोड का कार्यक्रम अगले महीने से शुरू हो जाएगा, सितंबर के महीने से, ठीक है। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं ऑफलाइन मोड में, आमने सामने बैठकर सारा कोर्स करना चाहते हैं, अपना रजिस्ट्रेशन करवाएं, अपने अपना कांटेक्ट करें, बताएं Whatsapp नंबर पर। और जो ऑनलाइन ज्वाइन करना चाहते हैं उनका तो उनतीस तारीख से शुरू हो रहा है कोर्स। एक व्यक्ति ने मुझसे ये भी कहा कि मैं ऑनलाइन कंप्लीट कर लेता हूं और फिर मैं एक दो दिन के लिए आपके पास आ जाऊंगा। मैंने कहा मोस्ट वेलकम. सबसे समझदारी वाली बात कि मैं ऑनलाइन कर लेता हूं पूरा कोर्स और फिर मैं एक दो दिन, एक दिन के लिए या दो दिन के लिए आपके आमने सामने बैठकर भी सारा गाइडेंस ले लूंगा। चलेगा क्या? बिल्कुल चलेगा। कोई शुल्क लगेगा, दूसरी बार का कोई शुल्क नहीं लगेगा। आपने अगर ऑनलाइन पेमेंट कर कर कोर्स कर लिया है और उसके बाद आप एक या दो दिन के लिए मेरे पास आ रहे हैं कि भाई एक बार हम आमने सामने बैठकर भी देख लें, कर लें, तो मैंने कहा कि ये तो आपने बहुत बढ़िया सोचा है, बहुत बढ़िया दिमाग लगाया है और बहुत बढ़िया सोच ली, सोच रखी है आपने, ठीक है। इससे आपके समय की बचत भी होगी और पूरा आपको मिल भी जाएगा, ठीक है। तो अगर आप ऐसा सोच सकते हैं तो अच्छी बात है। आप ऐसा भी सोच सकते हैं कि ऑनलाइन कर लेते हैं और एक दिन के लिए या दो दिन के लिए आप मेरे पास आ जाइए, अगर आपको लग रहा है कि नहीं आमने सामने बैठकर करना जरूरी है तो।
ऐसा भी कर सकते हैं। या फिर मैं, अगर आप किसी ऐसे शहर के हैं जहां मैं आना जाना मैं कई बार रखता हूं, अभी तो कोरोना काल में सब इधर उधर बंदी हो गया था, लेकिन फिर भी मैं, जैसा कि कुछ लोगों को पता ही है कि मैं पूना गया था कुछ महीने, फरवरी के महीने में मुंबई पूना होकर आया था। तो जहाँ मेरा आना जाना है दिल्ली, मुंबई, पूना, कुछ ऐसी जगहों पर, तो अगर है, अगर होता है तो आप वहाँ भी मिल सकते हैं। अगर आपने ऑनलाइन कोर्स किया है, सारा प्रोसेस को मेरे सामने बैठकर फिर से सीखना करना चाहते हैं, मोस्ट वेलकम, ठीक है, वहाँ भी कर सकते हैं। अगर मेरा जाना होता है तो पॉसिबली मुंबई पूना का विजिट हो सकता है, दिल्ली का भी हो सकता है। तो ये चीज़ें हैं, उनके लिए मैं कह रहा हूँ, लेकिन बाकी जगहों का तो हर जगह का तो नहीं होगा, कई जगहों से लोग कोर्सेज अटेंड करते हैं। तो अगर आप आना चाहते हैं और आपको लगता है कि नहीं पूरा कोर्स मैं ऐसे ही सीखूंगा आमने सामने बैठकर, तो आप पाँच दिन का समय लेकर, एक हफ्ता का समय लेकर आ जाइए आप, ठीक है। हाउ विल यू स्टे, उसकी व्यवस्था लगभग आपको ही करनी पड़ेगी। हाँ, आप हमसे बात करेंगे तो व्यवस्था कैसा कहाँ करना कर सकते हैं वो आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ है, तो ये आप ही के ऊपर निर्भर करता है। लेकिन ऑफलाइन मोड का कार्यक्रम हम शुरू कर रहे हैं, ये बात सही है। अगले महीने से, सितंबर के महीने से आप जिनको उसको करना है संपर्क बनाएं, या फिर कोर्स कंप्लीट करने कर चुके हैं और फिर भी आना चाहते हैं एक बार आमने सामने बैठकर, तो भी मोस्ट वेलकम है जी। चलिए, कोई उसका कोई शुल्क नहीं होगा फिर, जिन्होंने कोर्स कंप्लीट कर लिया है। तो विराम देंगे इसी के साथ। बहुत बहुत आभार आप सभी का, और जुड़े रहने के लिए, बने रहने के लिए चैनल के वीडियोस ज़रूर शेयर कर दिया करें, लोगों तक पहुंचाया करें, ठीक है। बहुत आभार आप सभी।